विलो फ्रेंब्स चैसर आदिकुष्णा setब अच्छे होंगे सेफ होंगे स्वस्त होंगे प्रिटेक्टर होंगे और नाम był जब आप जलूर से कर रहे होंगे तो आज हम दिखेंगे कि आपके लिए डिवाइन तो क्या गाइडेंस है आपके सबसे पहला जो इमपोर्टन मेसेज आपके लिए है कि इस वक्त आपको अपना हर ए क्रेड़िया यहां पे बहुत केरफुली आपके हर एरिया में आपको डिसिजन लेना है ठीक है। बहुत ही प्यूरिटी आपको अपने थौट्स में, अपने वर्ड्स में, अपने कर्मों में रखनी है। कोई ऐसा काम नहीं करना है। डिवाइन आपको कहना चाहते हैं कि आप बिल्कुल सही पात प कि आपια सार। कि अपने टेस्टीनी पर आपको यहां पर विश्वास रखेंए अपने ड्रीम पर आपको तुरूत है रखना है यहां पर यहां पर सुआपको यहां पर गाइडन रचा होता है ना बहुत प्योर इंटेंशन उसके होता है उसके नहीं पता होता है क्या उसको कोई कोई उसमें मैनीपटिशन नहीं होता है ठीक है आपको II friendship करना है शपकर mental no करें चो आपका कर्मा करें क्योंकि आप यहां पर यहां पर यहां पर आप यहां पर फैलाने के लिए आए उसे विए भक्ति को यहां प्लाने के लिए आए है ठीक weird को कि divine आपको यह कहना चाहते हैं कि आपको peace की यहां पे reward blessings मिलने वाली हैं यहां पे और साथ में आप अब life में आप एक effortlessly flow करने वाले हैं effortlessly sorry effortlessly मतलब यहां पे आप की आप बहुत ही बहुत एक बहुत ही एकदम smoothly आपकी life में चीज़ें होने वाली हैं कि बिना किसी barrier के बिना किसी obstacle के यहां पे लेकिन उसके पहले यहां पे आपको अपने intentions को आपको यह बहुत ध्यान रखना है कि आप कोई negative thought यहां पे universe आप यहां पे आप इस तरीके से भी कर सकते कि आप आयम प्यूर डिवाइन वाइन बीइंग आ आप शॉट में भी इस तरीके से आप यहां पर मैनिफेस्ट कर सकते हैं उसको आप chant कर सकते हैं आप यहां पे affirmation को आप जिस भी तरीके से यहां पे अपने mind को positive रखना चाहें उस तरीके से यहां पे आपको रखना है तो कि आप यहां पे affirmations आप videos की through भी सुन सकते हैं बट आपको किसी भी तरीके से यहां पे आपने कर्मों को मनवचन कर्म वानी से आपको बहुत ही प्योरिटी रखनी है कोई मैनिपलेशन आपको नहीं करना है और उसके बाद यहां पे 20 नंबर का कार्ड है यानि कि टू नंबर जो की बैलेंस को शो करता है दाइस स्फिंग्स नंबर है यहां कार्ड है इस कार्ड के स्थ्रू दिखें यहां पे आपको डिवाइन ये कहना चाहता है कि आप खुद एक पोर्टल है क्या कि आप यहां पे खुद ए सेंड करेंगे आप इंट्रेंश्ट करेंगों करेंगे तो उस परसन को यहां पे healing ज़रूर मिलेगी ठीक है आप भी देखते होंगे कि आपके आसपास जब लोग होते हैं तो वो अपने आपको बहुत ज़्यादा happiness वाली energy में फील करते हैं एक divine portal है divine energies का तो आपको उसे एटिलाइस करना है आपको इसे प्रॉपर इस इस चैनलाइस uh को आपको करना है दूसरों को healing send करके दूसरों को blessings send करके जिनने नीडी परसन है उनके लिए आप इहां पर मंत्रा ज्याब कीजिए यहां पे किसी ना किसी तरीके से यहां पे आप उनके लिए कोई healing यहां पे आपको send कर रहे हैं ठीक है अगर आप कोई healing practice करते हैं आप यहां पे प्रानिक healing रेकी healing या किसी भी तरीके की healing आप जानते हैं उस तरीके से भी आप यहां पे healing send कीजिए needy ones को ठीक है वो यहां पे आपके लिए सकते दिवाइन अपके लिए एक बहुती ब्राइट बहुती भाइन पौर्टल यहां पे आपके लिए ओपन कर रहे हैं और चुरे तरीके से आप completely divine में merge हो रहे हैं यहाँ बहुत बड़ी blessing यहाँ पे आपको मिल रहे हैं कि divine खुद यहाँ पे आपको यहाँ पे खुद के साथ unite कर रहे हैं यानि कि आप को universe ने choose किया है आपको universe ने किसी बड़े higher purpose के लिए choose किया है अगर आप इस reading तक आए है definitely यहाँ पे आपको divine ने एक higher purpose के लिए आपको choose किया है आप यहाँ पे ऐसे ही इस reading तक नहीं आये हैं आपको divine यह बताना चाहते हैं कि आपको अपनी energies को बहुती समाल कर बहुती सही जगे पर invest करना है और उसे proper channelize करना है ठीक है यहाँ पे आप healing send करनी है किसी तरीके से यहाँ पे मुझे एक बहुत strong message जो मिल रहा है वो आपको अपनी healing power को use करना है ठीक है आप और उसके बात यहाँ पे wow thank you so much universe mother mary's aquarium mental देखिए यहाँ पे जो अभी हम बात कर रहे थे उसे connected ही message यहाँ पे आया है आप definitely देखिए इसमें message है कि आप यहाँ पे compassion आप यहाँ पे empathy आप यहाँ पे kindness healing love spread करने के लिए आये हैं आपको choose किया है universe ने यह divine blessing है आपको क्योंकि आप chosen है ठीक है और यह blessing सभी souls को नहीं मिलती है आपको मिली है आप बहुती blessed souls है इसके लिए आप universe को divine को धन्यवाज जरूर कीजेगा और साथ में आपके लिए यहाँ पे guidance है यहाँ पे mother mary आपको य religion wise मत लीजेगा आप यहाँ पर energy wise लीजे ठीक है यहाँ पर divine की energy आपको यह आपको कहना चाहती कि अपने heart chakra पर open कीजे आप यहाँ पर past की बातों को याद करके ना अपने heart chakra को ही यहाँ पर पूरी तरीके से close कर दिया है आपने ऐसा लग रहा है कि door close कर दी है मुझे ऐसा उन दर्वाजों को open करना है उन doors को open करना है उन अपर्च क्योंकि opportunities आपके लिए आ रही है लेकिन वो आप तक तभी पहुंच पाएंगी जब आप अपना उसको accept करने के लिए अपने heart chakra को open करेंगे उस पर work करेंगे उसे heal करेंगे और acceptance mode में रहेंगे ठीक है यहाँ पर आगे बढ़ने का मतलब यहीं नहीं है कि आपको छोड़ने के लिए कहा जा रहें किसी चीज को किसी situation को अपनी ट्रीम को या person को लेकिन आपको मूफ करना है उस energy से मूफ करना है जैसे ही आप यहाँ पर मूफ करते हैं तो यहाँ पर डिवाइन की एंचल्स की यहाँ पर blessings आपके उपर हैं तो यहाँ पर बहुद ऐने आपके साथ इस वक्त काम कर रही है वह तो यहाँ को यहाँ आपको बहुत ही बहुत समझ कर इंवस्ट करना है सबसे पहले और ऑर फॉर्टा सीडियों करना है खुद को माफ करणा है एकख को लिए व दिल्ट के एनरजी में नहीं जाना है खुद को माफ कीजिए और दूसरे को अगर आपको लगते किसी को माफ करना है तो उसे माफ कीजिए उसके आप हो पनोपनो प्रेयर भी कर सकते हैं वह आप डेली आप सुने के सुने के टैम पर जरूर करें ट्विंटीवन डेज या जित इतना प्यारा अफरमेशन और यहाँ पर अपको डिवाईन यह कहना चाहते हैं आपको यह फील करना है कि आप यहां के पॉर्टल डिवाइन छडी आव यहां पर Pork प्रेंड करने आए हैं आप यहां पर यहां पर रिलिंग करने तरीके कहीं किसी ने किसी लेवल किMary 2014 ठीक और उसको आपको उस उस इसलिहें आपको मुझे जो आपको टूलर है कुछ जलग तरी होथा कि ऑपकी मैच नहीं हो रही है आप जिनके साथ थोग्त रहा रहे हैंентов कर रहा हैं रैजोनेंट बट आप alignment में नहीं आ पा रहे हैं वो इसलिए नहीं आ पा रहे हैं क्योंकि आपकी vibrations यहां पे high हो रहे हैं आप यहां पर work कर रहे हैं आप यहां पर divine souls हैं आप यहां पर chosen ones हैं तो आप सामने वाला नहीं है उसने उसकी soul ने अभी इतनी growth नहीं किया है जो growth आपने past life से आप क करने हैं यहां पर आप divine के portal हैं यहां पर ठीक है divine की energies को channelize करने के आप एक instrument है और यह को हर किसी soul को नहीं मिलता है आपको इस बात को समझना है और अपने आपको किसी से compare नहीं करना है और जो guidance वो guidance प्लीज आप जरूर follow कीजेगा माफी आपको खुद को भी कर देनी है और किसी और person को भी आपको लगता है तो वो भी देना है साथ में यहां पर आपको यहां पर अपनी energies को बहुत protect करके रखना है protection भी लेना है और यहां पर आपको I connect to the God force within the Sphinx ठीक है आपको universe की divine की energy से connect होना है उसके लिए आप meditation कीजे ध्यान कीजे थोड़ा ध्यान जरूरी है इस वक्त आपके लिए तकि आप universe की divine की energy से directly connect हो पाएं तो friends यह थी आपके लिए बहुत ही प्यारी सी reading divine के आपकी current situation के लिए क्या guidance है क्या message है I hope आपको reading अच्छ लगी हो तो please guidance जरूर follow कीजेगा और reading अच्छ लगी हो तो comment में आके जरूर बताएगा and thank you so much thank you thank you thank you आपके इतने प्यारी blessings इतने प्यारी comments करने के लिए इतने प्यारी blessings और आप इतना positivity spread करने में मेरी help करे हैं मेरे soul purpose में आप इतनी help करे हैं vibrations को high करने में मेरी help करे हैं तो thank you so much thank you god bless you तो friends अपना ध्यान जरूर रखेगा और मिलते हैं next reading में जैश्री रादे कृष्णा जैमा काली र आदे रादे